अग्राइब इस विल्वार्स वार्वाचिंग वर्सल टेक्टाउब तो आज समर स्लाइम हो चुकी है और समर स्लाइम में हमें सबसे पहले बियांका ब्लेयर वरसेस बेकी लिंच का मैच देखने को मिला है फूर दर रॉर्ण ओमेंस चैंपियंशिप और जिस मैच में दोनों ही सुपरस्टार ने काफी अच्छा परपोमेंस दिया है हाँ पे और ब्लेयर ने डिफीट कर दिया है बेकी लिंच को और वो स्टील राव उमेंस चैंपियन बनी रही और इस मैच में दोनों सुपरस्टार में मैच खतम होने के बाद है जा दूसरे को गल्रै लगाया और एक दूसरे को सपूर्ट किया और मैच खतम और 230 25 देखने को मिला है जी हां दोस्तों बेली वापस आ चुकी है और वो अपने ठीम के साथ आई हैं और सामना किया बियांका ब्लेर और बेकी लेंच का फेस टू फेस हुआ और फिर वास निकल गया अनेच्ट लोगन पाल फोर्ट इस दमीज वाद पर्फोर्मेंज बगए अदर माच अफिसियली डिविट मैच हुआ हैं पर लोगन पाल का काफी अच्पोर पोल्स डिया हुनों ने और इस मैच में जीत भी आसिर केजिए शिए हमीज को हरा दिया है यहां पर लोगनस पाल न मिच जो काफी ज्यादा ओल रहे थे कि मैं टू टाइम ग्रेंट स्लाइम चैपियन हूँ और मेरा मिच और मिच जो सो है काफी अच्छा जा रहा है सब कुछ ओल रहे थे लेकिन लोगन पॉल में उनका मुबंद किया अपने डेब्यू मैच में 1&1 मैच में हरा दिया वहाँ प इस ऑल्माइटी बॉबी लैश्ली मैच वाथ होने से पहले ही वहाँ पे जब बॉबी लैश्ली रिंग चार्ट पर खड़े थे उसी समय थी ने अटेक किया अपने ब्रीफ के से लेकिन फिर भी लैश्ली है ऑल्माइटी उनका जवाब नहीं रिटेन किया वहाँ पे तुर चैंपियंशिप सब कुछ लगाया और फिर वहाँ पे इस मैच में जीत हासिल किया जी हाँ दोस्तों रिटन किया है बॉबी लैश्ली अपना युनाइटेट स्टेट चैंपियंशिप आल्माइटी इस आल्माइटी जिस तरह थी अगले पिछले जो रामें स्मैक डान में बोल रहे थे कि वो रिटेंड करेंगे अपना चैंपियंशिप और और वो वेंश को भी आ रहेंगे लेकिन कुछ आने वा जी और नेक्स्ट है मैं जज्जमेंट डे वर्सेज डॉमिनुक और रेमिस्ट्रियों के बीच एक नो डिस्क्वालिफिकेशन स्मैच देखने को मि जिसमें काफी अच्छा पॉपांस दिया है रेमिस्ट्रियों डॉमिनेक दोनों ने काफी अच्छा हाइफ फ्लाइंग मूब्स दोनों बाप बेटे में दिया काफी अच्छा पॉपांस दिया लेकि वहाँ पे जब 619 लगाने वाले थे उसी समय जो रिया रिपली ने देमियन प्रीस्ट है उन्होंने चोक स्लेम लगाया रेमिस्ट्रियों को जैसे ही वहाँ पे बवाल उठकिया दोस्तों और सभी को सॉक किया वहाँ पे रिटेंस जो था वहाँ पे भी किया एफ वाले दो जिंदो पाटार आपाश हो दोस्तों पितले की लोगला को और देम प्रीस्टे को कि और वो स्पियर लगाया और रेमिस्ट्री और डॉमिट ने चीत हासिर की स्माच में अनेक्स्ट हैपी कॉर्विन वोट सेस पैट मेकफी का एक जब जस्ट मैठ देखने को में मिला और पैट मेकफी को देख को लगता हिनि कि वो एक सुपरस्टार के रूप में वह हो पर पर ना चाहिえー जिस तरह उन्हें परफम्ज देते हैं और मैं परशनली उन्हें वहां से हट जाना चाहिए और वो एक सुपरस्टार के रूप में वहां पर आए ना कि एक एनाउंसर के टेबल के पर बैठे रहे हैं और काफी अच्छा परफम्ज दिया और जो लोग लगाया था इस वैक डाउन में हैपी कॉर्बिन ने उसका पूरा बदला लिया है मैट कैफे ने और एक रिफरी के इंटर फ्रेंज किया और लोग लगाया और इस मैच में जीत हासिल कर लीजी हां मैट कैफे के ने हरा दिया यहां पर हमारे हैपी कॉर्बिन को और पूरी तरह से उनका मुझ बंद किया है और नेक्स्ट माच यह वे अन्य डिस्पूटेट टाग टीम चैंपियोंचिफ और इस मैच में किस्ट रेफरी थे हमारे जेफ जेफ जेरेट फिर से हमें परस्टनली जो मैं परस्टनली पर सोची तो इस मैच में इस्टी प्रॉफिट्स की जीत होनी चाहिए थे कि गाफी अच्छा पर्परमेंस दे रहे हैं वो लगतार दे रहे हैं और लेकिन पता नहीं डबो डबी की क्या है कि उसोज और रोमर गुरींस को अपना ही एक रखते हैं उपर कितना भी कर लें वो हार नहीं रुपमान रहे हैं हार नहीं जा रहे हैं इस मैच में हमें परस्टनली जो है मैं खुछ नहीं उसमें आज के विजब हैं SmackDownal Bro, दोनों के टाफ टीम चैंपिएंस, निक्स्ट, रावडी, रावडार्वाजी वर्सेस, लीव मॉर्गन, SmackDown राउन चैंपियन स्मागडारोंड रोडी रांजारा जिवासेज लीव मॉर्गन के बीच और इस मैच में काफी कॉंट्रिबर्सी रही लीव मॉर्गन ने काफी अपना पतलब बचा के रखा अपना चैंपियन स्पॉर्स मैच में जीत हासिल की और काफी नाखुश थी वहाँ पे रांडा राजी उन्होंने फ्री तक उन्हें छड़ा उन्हें वर्मार्म जो उनका फ्रेंसिंग में वो लगा दिया है लास्ट में काफी नाखुश थी रेफ्री से लाड़ा रहांगी आगे दिखना पड़ेगा हमें क्या होता है इंदम के विच्छा नेक्स्ट कीन हमें देखने कोई लहाँ वो अटेंडेंस जो थी संग स्लैम की वो बताने आया थे जो थी और तालीस जार चार सुन जास एंड बिग डाउग था अंडिस्पीरेट ट्राइबल चैप इसे है और जो हमारे काउब ब्रॉक लेक्ड लेके आजाते हैं स्मैस में केन से इंट्री करते हैं और उसी के उपर से उच्छन के मैस बहुने करे दीजिए नागी पहले ही और अटैक कर जोते हैं हमारे ट्राइ मैच यह रहा काफी मतलब क्या जबजस्त मैच था पॉल हेमन तक को नहीं चुड़ा है वहाँ पे ब्रॉक लेजनर ने उन्हें भी लाउच टेबल पड़क दिया स्पियर सुप्लेक्स सब पुछ लगा इस मैच में काफी जबजस्त तरीके से और क्यार रोमन रेंज रिंग पे और वहाँ पे अपनी क्रेंज से जी यहां दस्तों अपनी क्रेंज जो लेके आये थे ब्रॉक लेजनर उसे से वे रिंग को ही उठा के फलड़ देते हैं एक बड़ा ही जबजस्त द्रिस यहां पे ग्रोमन रेंज को सीधे उखाड़ पेगा वहां से रिंग को उखाड़ दिया और फिर वहां पॉलहेमन उन्हें रोकने कुछी करते लेकिन वहां उन्हें भी नहीं बक्चा और सीधे नाश्टें पड़कती है और उसके बाद हमे स्पिर दिया ब्रॉकलेसर को रूमन रजाओ वहां पर थीवरी भी आ जाते हैं बीच में लेकिन वहां ब्रॉकलेसर नहीं भी चुछा नहीं वहां पर फाइब लगाया और फिर उसूज में आके वहां पर फिर से गिम कर दी और श्माच में ट्राइबल चीप की जीत होती है आज वह फिर से बनेर रहती हैं अन डिसिप्यूटर यूरी वहां पर कैसल आजू का माच अब रोमन ड्रेंज वासर डू मेकंटार का अब देखने को लिए अब देखना है कि फिर से रोमन ड्रेंज को जीत वाती है कि ड्रू मेकंटार को चांस मिलता है आफे बनने का चैंपिन अब तो रोमन ड्रेंज हो चुके हवाद हो चुके प्लीज बंद करें ड्री यह अब रोमन ड्रेंज थैंक्स पूर वाचिंग और कैनली सब्सक्राइब दूबाइज चैनल में को सिल्टेक्टार